आज की कहानी है पहलवान की ढोलक। पहलवान की ढोलक यह पाठ फणीश्वर नाथ रेणु के द्वारा लिखा गया है। कहानी इस प्रकार है। गांव में हैजा और मलेरिया बुरी तरह से फैला हुआ था। रात का अंधकार और भयानक सन्नाटा। आकाश में तारे चमक रहे थे। इसके अतिरिक्त रोशनी का कोई नामो निशान नहीं था, क्योंकि अमावस्या की रात्रि थी और जंगल में से गीदड़ उल्लुओं की डरावनी आवाज़ आ रही थी। यही कारण था कि कभी कभार वह चुप्पी भंग हो जाती थी। झोपड़ियों में मरीज पड़े हुए थे। हे भगवान, हे भगवान की टेर वहां से आ रही थी। बच्चों के कंठ में से माँ माँ की चित्कार की रोने की आवाज़ें आ रही थी। कुत्ते जाड़ों के कारण राख की ढेरी पर शरीर को सिकोड़ करके पड़े हुए थे और जब कुत्ते रोते थे तो वातावरण में एक अजीब सा डर फैल जाता था। रात्रि के इस भयानक वातावरण में लुट्टन पहलवान की ढोलक लगातार बजती रहती थी और उसकी ढोलक से चट धा गिड़ धा की आवाज़, आजा भिड़ जा भिड़ भिड़ चटचाक, इस तरह की आवाज़ें आती रहती थी। उसकी ढोलक से उसे एक प्रेरणा मिलती थी जिसमें वह पहलवानी करता था, ढोलक की आवाज़ से शिक्षा लेकर के। लुट्टन की शादी बचपन में ही हो गई थी। जब वह 9 वर्ष का था तो उसके माता पिता की अकस्मात मृत्यु हो गई थी। इसी वजह से उसकी सास ने उसका पालन पोषण किया था और वह अपने बचपन में गाय चराता, धारोष्ण दूध पीता और कसरत किया करता था। उसकी सास को समाज के द्वारा दी गई तकलीफ़ों की बदला लेने की आशा से उसे पहलवान बना दिया गया। अब वह कुश्ती लड़ने लगा था। एक बार लुट्टन श्याम नगर में होने वाले कुश्ती के दंगल को देखने जाता है। दंगल में पंजाब से अपने गुरु पहलवान बादल सिंह के साथ एक चांद सिंह नाम का पहलवान भी आया हुआ होता है और उसने अपनी उम्र के सभी पहलवानों को पछाड़ दिया है, जिसके कारण उसे शेर के बच्चे की उपाधि दी गई थी और किसी की भी हिम्मत नहीं होती थी कि वह उस पहलवान से भिड़ जाए। एक अजीब चित्कार भरता हुआ वह लंगोट घुमाकर अपने जीत की खुशी की घोषणा हमेशा करता रहता था। श्यामनगर के राजा चांद सिंह को अपने दरबार में रखने की सोच ही रहे थे कि लुट्टन पहलवान ने चांद सिंह को चुनौती दे दी। यही वजह थी कि गांव वालों ने लुट्टन को पागल समझा।
और शुरू होते ही कुश्ती चांद सिंह बाज की तरह उस पर टूट पड़ा। राजा साहेब ने कुश्ती रुकवा करके लुट्टन को समझाया कि तुम हार जाओगे, लेकिन लुट्टन नहीं माना और वो है बोला कि अगर मुझे कुश्ती की आज्ञा ना मिली तो मैं पत्थर पर सिर मारकर मर जाऊंगा। भीड़ भी जानना चाहती थी कि कौन जीतेगा। पंजाबी पहलवान जो साथ में थे चांद सिंह के, वो लुट्टन को गाली दे रहे थे और चांद सिंह खड़ा मुस्कुरा रहा था। कुछ लोग लुट्टन को लड़ने की अनुमति देना चाहते थे, इसीलिए राजा साहब ने भी उसे लड़ने की अनुमति दे दी थी। बाजे बजने लगे, किंतु लुट्टन का ढोल भी अपनी धुन में बज रहा था। चांद सिंह ने लुट्टन को पछाड़ने के लिए उसकी गर्दन पर कोहनी डाल करके चित करने की कोशिश की। दर्शक और चांद सिंह का गुरु बादल सिंह चांद सिंह को उत्साहित कर रहे थे, चीयर अप कर रहे थे उसे, और लुट्टन की आंखें बाहर आने को हो रही थी। चांद सिंह इतना इतना शक्तिशाली था कि लुट्टन को अब थोड़ी हिम्मत उसकी कम होने लगी थी, लेकिन ढोलक की आवाज़ जो थी उसे शक्ति और हिम्मत दे रही थी। ढोल ने धाक धिनाधिन की आवाज़ की तो लुट्टन ने दांव लगा दिया कि बाहर हो जाए, यानी जो उसने पकड़ रखा था चांद सिंह ने, उसकी पकड़ से बाहर वह आ गया। और फिर से ढोलक ने बोला चटाक धा, उठाकर पटक दे, तो उसने चांद सिंह को जमीन पर दे मारा। फिर से ढोलक की आवाज़ आई धिनाधिन धिनाधिन धिनाधिन, और उसने चारों खाने चित्त कर दिया चांद सिंह को। अब उसकी बहादुरी की जय जयकार होने लगी। कोई माँ दुर्गा की जय बोलने लगा, कोई महावीर जी की, कोई राजा श्यामचंद की जय जयकार करने लगा। और लुट्टन ने श्रद्धापूर्वक ढोल को प्रणाम किया और राजा साहब को गोद में उठा लिया। राजा ने भी उसे शाबाशी दी और अपने दरबार में एक स्थान दे दिया। पंजाबी पहलवान चांद सिंह के आंसू पोंछ रहे थे। इस प्रकार से अब लुट्टन जो है प्रसिद्ध पहलवान बन गया था। क्षेत्र के सभी पहलवान लुट्टन से हार चुके थे। वह मेले में एक घुटने तक लंबा चोगा पहन करके घूमा करता था और 2 सेर रसगुल्ले खा जाता था। 8-10 पान एक बार में मुंह में खा लेता था। उसका रंगीन चश्मा, अबरक का चश्मा, हाथों में खिलौने नचाता, मुख से पीतल की सीटी बजाता और हंसता हुआ लौटता था। दंगल में अब उससे कोई भी पहलवानी करने की हिम्मत नहीं करता था। यदि कोई चाहता तो राजा साहब अनुमति नहीं देते थे। इस प्रकार उसकी ज़िंदगी 15 साल आराम से बीत गई। उस दौरान उसकी सास और पत्नी दोनों मर चुकी थी। लुट्टन के 2 पुत्र थे।
और इन तीनों का भरण पोषण राजा के दरबार से हो रहा था। अचानक राजा जी का स्वर्गवास हो जाता है और नए राजकुमार ने विलायत से लौटकर राजकाज अपने हाथ में ले लिया। प्रशासन को अच्छा बनाने के लिए उसने तीनों पहलवानों की छुट्टी कर दी। अब तीनों पहलवान अपने गांव लौट आए और गांव में एक झोपड़ी लगा करके रहने लगे और लोगों को कुश्ती सिखाने लगे। इस प्रकार से उनका खर्चा गांव वालों की जिम्मेदारी थी, किंतु यह व्यवस्था भी ज़्यादा दिन नहीं चली। गांव पर अचानक संकट आ गया, सूखा पड़ गया, अन्न की कमी हो गई, फिर मलेरिया और हैजे का आक्रमण हो गया। गांव में घर के घर खाली हो गए, प्रतिदिन 2-3 मौत हो जाती। लोग एक दूसरे को ढांढस बंधाते और सूर्यास्त होते ही वे घरों में घुस जाते। सब चुप रहते, बस केवल पहलवान की ढोलक बजती रहती थी। ऐसी ही हालात में एक दिन पहलवान के दोनों बेटे भी चल बसे। एक लंबी सांस लेकर लुटन ने कहा, दोनों बहादुर गिर पड़े। उस दिन लुटन ने राजा साहेब के द्वारा दी हुई रेशमी जांघियाँ पहनी और शरीर में मिट्टी मलकर कसरत की। फिर दोनों पुत्रों को कंधे पर लादकर नदी में बहा दिया। और इस घटना से गांव वाले भी टूट चुके थे। 4-5 दिन तक जब ढोलक नहीं बोली, तब जाकर के लोगों ने देखा कि पहलवान की लाश भी चित पड़ी हुई है। शिष्यों ने बताया कि उनके गुरु ने इच्छा प्रकट की थी कि जब उनके शरीर को चिता पर पेट के बल लिटाया जाए, चित्त नहीं, उनकी चिता को आग देते समय ढोल अवश्य बजाया जाए। इस प्रकार यह एक बहुत ही बहादुर पहलवान की कहानी है, पहलवान की ढोलक, जो हमेशा अपनी ढोलक से प्रेरणा लेकर के लड़ा करता था और चांद सिंह नामक पहलवान से जीत चुका।